नमस्कार, स्वागत है आपका डोफी के इस यूट्यूब चैनल पर इस चैनल के माध्यम से हम भारत के महान रशनाकारों के जीवन से जुड़ी कुछ जानकारियों को आप लोगों के साथ शेर करेंगे आज हम एक ऐसे लेखक के जीवन वसाहित्य को आपके सम्मुख लेकर आया है जिनके लिए साहित्य कर्म भी उलाहने पकटुक्तियां ही लेकर आया है लोगों ने कहा जुआरी बिशनबा और शेर सिंग बूचर का लॉंडा कवी बन गया है ये दोनों विशेशन उनके कर्म को नकारने के लिए कई बार उन पर आरोपित किये गए मगर अपने सारे आकरोश वर रोश को उन्होंने अपनी जिद बना लिया और प्रण किया कि अब सिद करना है कि जुआरी का बेटा भी साहित्यकार बन सकता है ऐसी अद्यम्य जीजी विशा युग व्यक्तित्व का जन्म 14 ओक्टोबर 1931 को उत्रा खंड के अलमोडा के बाड़ी छीना गाउं में हुआ वैसे तो आपका नाम रमेश मत्यानी था बाद में आपने अपना नाम शैलेश मत्यानी रख लिया जो आपके पहाडी जीवन से मिलता था अपने पारिवारिक विवसाय का आपको ये प्रतिसाद मिला कि हाई स्कूल तक पहुँचने में आपको 20 वर्ष लगे मात्र बारा वर्ष की आयू में आपने अपने माता पता को खो दिया तेरा वर्ष की उम्र में आप कवीता लिखने लगे ये तो शुरुआत थी प्रख्यात कथाकार के रूप में आपके स्थापित होने की लेकिन सदैव उलाहना वा कटुक्तियां ही जूली में गिरती रही अंततह निराश होकर घर से पलायन किया टिकेट के लिए रुपे भी नहीं थे अपने चाचा के घर से घी चुरा कर बेजा 19 रुपे मिले फिर रानी खेट से हल्दवानी होते हुए दिल्ली या रुपे नहीं थे मात्रत तीन दिवस में दौराहा लगू उपन्यास रंगमहल के लिए लिखा 15 रुपे में उसे बेचा और इलाबाद पहुँचे जैसा सोचा था वैसा कुछ नहीं हुआ संघर्ष का न थमने वाला दौर उनके जीवन में स्थाई रूप से विद्यमान रहा इतनी निराशा भी हुई कि सभी सपने खोकले लगने लगे फिर भी पूर्जा बटोर कर लिखते रहे साहित्य की प्रमुख पत्रिकाय रंगमहल वधर्म यूग में प्रकाशित होने के पश्चात भी अगर पेज भरने के लिए जूटे बरतन मांजने पड़े फुटपात पर सोना पड़े भरपेट भोजन के लिए जान बूश कर हवालात में जाना पड़े अपना खून बेशना पड़े और रंगम का अधिकांश हिस्सा दलाल ले जाए तो इसे क्या कहा जाए साहित्य की ये कैसी विटंबना कितनी कंगाली मगर जितना विराट आपका संघर्ष था उतना ही विराट साहित्य देकर हिंदी साहित्य को सदा सदा के लिए अपना रिणी बना लिया आपने तीस उपन्यास, लगभग इतने ही कथा संग्रह दो संस्मरण, तेरह निबंधों की पुस्तकें, तीन लोग कथा संग्रह उस पर भी समिक्षकों की हैरानी ये कि विशय की पुनरावरती नहीं, दोहराव नहीं पहाडी जीवन की जलक भी विद्यमान है, तो महानगर का आपराधिक जीवन भी इतना ही नहीं, साहित्य के प्रती इतनी आस था कि दो पत्रिकाओं, विकल्प और जनपक्ष का संपादन भी किया बंबय में अपराध की दुनिया को बहुत करीब से देखे जाने का अनुभाव, उनके उपन्यास बोरी वली से बोरी बंदर का हिस्सा बना इस उपन्यास में फणिश्वर नाथ रेणू के बहुत पहले ही आंचलिक्ता के दर्शन किये जा सकते हैं जहां आकाश कितना अनन्थ है नामक आपका उपन्यास, प्रेम के लिए और प्रेम के खत्म होने के साथ खुद को खत्म किये जाने के खिलाफ खड़ा होता है वहीं चील माता और दो दुखो का एक सुख वे महत्वपून कहानिया है जिनके कारण शेलेश मट्यानी जी की तुलना दोस्तो वस्की और मैकसिम कोर्की से की जाती है स्त्रियों के लिए गहरी समवेदना आपके जीवन वा लेखन में सदयव मौजूद रही आप अकेले ऐसे लेखक हैं जो पत्नी प्रेम को अपनी कहानी का केंद्र बिंदु बना कर अर्धांगिनी जैसी कहानी रचते हैं बाबा नागा अरजुन ने जहां आपको हिंदी साहित्य का गोर्की कहा वही राजेंद्र यादव ने आपको सबसे ज्यादा प्रतिभाशाली व्यक्ति कहा वे कहते हैं कि उनके पास सबसे अधिक संख्या में मसलन 10-12 एवन कहानिया हैं जो अंतराश्ट्री अस्तर पर रखी जा सकती हैं हम लोग कही न कही बुकिश हो जाते हैं वे जिंदगी से उठाई गई कहानिया लिखते थे वे रेणू से बहुत पहले ही आंजलिक उपन्यास वे कहानी लिख चुके थे ये तरासदी ही है कि उन्हें रेणू के नाम से सहत्य सम्मान दिया गया और ये मत्यानी की सहजुता कि उन्होंने उसे स्विकार किया गिरिराश किशोर आपको प्रेम चन के आगे का कथाकार मानते हैं सारे संगर्षों से आपने लोहा लिया लेकिन 1902 में अपने छोटे पुत्री की हत्या ने उन्हें तोड़ दिया अब साथ की स्थिती में भी लड़ते रहे परंततह मानसिक विक्षिप्तता की हालत में 24 अप्रेल 2001 को इस दुन्या को जीवन जीने का तरीका सिखलाते हुए चले गए उनके हिंदी साहित्य के प्रती प्रेणा दायक समर्पन वह उत्कृष्ट रचनाओं के फलस्वरूप आज भी उत्राखन सरकार द्वारा उत्राखन राज्य में पुरुसकार का वित्रण होता है शैलेश मत्यानी का रचना संसार कहानी संग्रह मेरी तैतीस कहानिया दो दुखों का एक सुख दूसरों के लिए सुहागिनी तथा अन्य कहानिया सफर पर जाने के पहले हारा हुआ अतीत तथा अन्य कहानिया मेरी ब्रीय कहानिया पाप मुक्ती तथा अन्य कहानिया हत्यारे बर्फ की चट्टाने जंगल में मंगल महाभोज चील प्यास और पत्थर नाच जमूरे नाच, माता तथा अन्य कहानिया, भविश्य तथा अन्य कहानिया, अहिंसा तथा अन्य कहानिया, भेडे और गडरिये शैलेश मत्यानी की 51 कहानिया, शैलेश मत्यानी के द्वारा लिखे गए उपन्यास, बोरी वली से बोरी बंदर, कबूतर खाना, हौलदार, चिठिर सैन, तिरिया भली न खाट की, किस्सा नर्मदा बेन गंगुबाई, चौथी मुठ्थी, बारूद और बचुली, मुख वर के हंस, एक मुठ सरसों, बेला हुई अबेर, कोई अजनवी नहीं, दो बूंद जल, भागे हुए लोग, पुनर जन्म के बाद, जल तरंग, बर्फ गिर चुकने के बाद, उगते सूरज की किरण, छोटे छोटे पक्षी, रामकली, सर्प गंधा, आकाश कितना अनंत है उत्तरकांड देरेवाले, सवित्तरी, गोपुली, गफुरन, बावन नदियों का संगम, अर्ध कुम्भ की यात्रा, मुठ भेड, नाग वल्लरी, माया सरोवर, चंद औरतों का शहर, निबंध और संस्मरण, मुख्य धारा का सवाल, कागस की नाव, राश्ट्र भाशा का स सवाल, यदा कदा, लेखक की हैसियत से, किसके राम, कैसे राम, जनता और सहत्य, यथा प्रसंग, कभी कभार, राश्ट्रियता की चुनोदियां, किसे पता है राश्ट्रिय शर्म का मतलब, 1902 में कुमाउं विश्व विद्याले ने दीलिट की मानत उपाधी से सम्मानित किया, 1984 में मुठभेड उपन्यास के लिए फणिश्वर नाथ रेणू पुरसकार प्रदान किया गया, उतरप्रदेश सरकार का संस्थागत सम्मान, शारदा सम्मान, देवर्या केडिया सम्मा आशा करते हैं कि साहित्यकारों के जीवन से संबंधी ये छोटा सा प्रयास आप सभी को पसंद आ रहा होगा, उमीद करते हैं कि डोफी के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का साथ यूही बना रहेगा झाल